हेलो दोस्तों मैं हूँ विश्टों वेलकम पैक नार्य यूटूब चैनल रियक्शन जोन और दोस्तों कैसे तो दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो देखा था नैपाल की कुछ अमेजिंग फैक्स की बारे में और जो आज मैं आपके वीडियो लेकर आया हूँ वह और भी ज्याता रोमांचक वीडियो है जिसका नाम है नैपाल का सेक्स फ्री विलेज मतलब कि नैपाल का रड लैट एरिया जहां पर आप आगे समझ ही करेंगे मैं क्या कहना चाहरे हूँ चलिए वीडियो को पूरा देखते हम उसकी बाद डिशाइड करेंगे क्या कि यह वीडियो सच है या गलत है क्या इसके अंदर सचाई बता ही जूट बताया गया वह तो हमें वी यूटूब चैनल से हम लोगी वीडियो देखते हैं जिनके 78 के सब्सक्राइबर से अच्छे का सब्सक्राइबर ने इस वीडियो के व्यू भी बहुत अच्छे व्यूद गए हुए है तो चलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं और समझते हैं क्या है असली माज बहुत आपनी कमेंडेशन भी मुझे मैंक्ट सेख्शन जे सकते हैं अपनी र्या इसका मतलब है कि नैपाल जैसे सेक्स फरी कंट्री टाइप का मड़म क्या यहां कि लडगिया जो है किसी के विशात जो है सोने के लिए त्यार हो जाती है इस प्री कंट्री टाइप का है मैडम क्या यहां की लड़कियां जो है किसी के भी साथ जो है सोने के लिए तियार हो जाती है किसी का भी दिल दुखान यह अपमानित करने के उद्धेश से यह वीडियो नहीं बना गया है बस मनोरंजन हितु बना गया है चलिए देखने क्या मनोरंजन है यह है यह नैपाल असली नैपाल क्या बना गया हुआ यह अनिहान पेड़ पौदे हद्यानी पहाड़ तुल अक्तमाल एक यह असली नैपाल तो साथियो स्वागत है आपनों का मेरे एक और नए ब्लाग में साथियो मैं बिने कुमार साथियो आज मैं फिर हिमाले में हूँ और हिमाले की घाटी में जो लोग हैं लोगों को देखने के लिए लोगों को जानने के लिए लोगों को समझने के लिए लोगों की यहां के कल्चर के लिए उनके रहन सैन उनके जीवन में क्या क्या किस प्रकार की हलचले हैं किस प्रकार लोग यहां पहाडों में बसते हैं रहते हैं तो ऐसे नैपालियों को देखने के लिए मैं आया हुआ और हमने सूचा कि चलो कमसे कम हिमालय में भूम भी आते हैं कि कि यार का दिफ कशंडे का दिम तो साथियों आपने मुझे प्वाड़ दिया अच्छा लगा दिलार दिया अच्छा लगा साथियों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कम से कम यार इतना कंजूसी मत करो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके आपके इधर देख सकते हैं पीछे पहाड है हिमाला है और इधर लोग उहां पर बसी हुए हैं साथियों इतनी गर्मी में मैं इतनी उचाई पर आया हूँ उचाई गर्मी में जितनी उचाई पर आप जाते हैं उतना ही सास लेने में प्राबलम होती है ऐसा मुझे महसूस यहाने पर हो रहा है दूसरी बात गर्मी भी बहुत काफी है गेट पर ही लिखा हुआ है कि किसी भी प्रकार का अगर आप तोड़ फोड़ करते हैं इसकूल को छतिगरस्ट करने का काम करती हैं तो आपके खिलाफ दंडात्मक कारेवाई की जाएगी और सक्ती से आपके साथ पेसा आए जाएगा तो इसकूल को यह सरकार इकना महत्त देती है कि आप कलपना नहीं कर सकती हैं कि आपके लोग यहां पर जो है पहाडों के बीच में बसे हुए हैं एक नैपाली महिला भी जो है कि यहां खड़ी है और यहां का जन जीवन कुछ अलग है यहां का कल्चर भी अलग है देख सकते हैं सभी प्रकार की सुविधाएं यह लोग नैपाल सरकार की मदद से यास होता है जो है कि पैदा करके रखे हैं अच्छा एक चीज आप से पूछना है कि जैसे हम लोग इंडिया में हैं तो इंडिया का कल्चर जो है थोड़ा से दूसरे ढंका है वहां पर लड़ी लडगा कहीं भी एक साथ मा ख़ड़े हो सकते ह्नवारता करते हैं नेपाल में ऐसा नहीं है तो लड़का लड़की जिदर भी रहे एक कलास में पढ़ते हैं तो इसका मतलब है कि नेपाल जैसे सक्सपरी कंट्री टाइप का है अच्छा अच्छा कोई किसी को नहीं रोक सकता है बहुत खुब सुर अब यागी दूसरा दूसरा कलास में भी नह हात रा सकते हैं जा सकते हैं ओई माबाप भी अ कर पारीवार के लोगाया तो और ये बहुत अच्छी बात है बहुत बच्चे कैस कहां जाते हैं पढ़ने के लिए अचछा बगल में आप लोग खेती किसा ने नहीं ना तो आपके कितने विच्छे हैं एक बच्छा खास बाती है कि सेक्सप्री कंट्री है यहाँ पर कोई भी लड़का कोई भी लड़की इंडिया का नहीं नैपाली एक साथ रह सकते हैं साथ आ सकते हैं जा सकते हैं कोई रोकने बोलने वाला नहीं है आपने देखा महिला को पाल है आए थोड़ा से मैं इनके घर को भी एक्स् तो यहां पर वह देख सकते हैं दरबा टाइप बनाए गया हुआ है यहां दरबा बनाय गया है डढ़वाज दर्बाज उसको बोलते हैं। यहां भी मुर्गी रखी जाती है। चल, जक्ष comft और आप खेयरान हो जाएंगे भूछ बढ़ा नहीं है। यह चोटा सा यह जोपड ऐसे जहाँ पर अती और sled किया जाता है। और और रीम प्लॉv तो यहां के लोगों का नारहन सयन है, जीवन है, खास बात है कि सेक्स फ्री कंट्री होने के नाते, लोगों में किसी भी प्रकार की कोई भी दूसरी भावनाएं नहीं है, तो काफी बहतर लगा, काफी अच्छा लगा, यह इनका अपना मकान है, और बहुत ज़्यादा असर नहीं होता है, आप देखेंगे तो लकड़ियों से ही बना हुआ यह बिल्डिंग इनका दिखेगा, तो साथियों आज आपने नैपाल देखा, नैपाल घुमा हमारे साथ, हमारे ब्लाइक वीडियो के साथ, आप लोगों को नैपाल कैसा लगा, ख स्ट्राइब करें, वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक करें, और जहां पर इन्होंने इस वीडियो को बनाया, मैं वीडियो के बारे में बतावे चाहता हूं कि यह उसमें वारतलाग कर रहे थे, स्टार्टिंग में जो इन्होंने कहा कि कोई भी एक लड़का लड़की सा क्रेट किए अगया ता कि लड़का लड़की साथ में सोच सकते हैं ऐसा सहने कहीं भी विडॉग में पूछा नहीं, ना हमें शो किया लेकिन जो भी इसके अंदर बताया गया कि लड़का लड़की एक साथ पड़ सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में उन्होंने कहा विन star कि भारत में ऐसा नहीं कि लड़का लड़की साथ में खड़े नहीं हो सकते ज्यादा जा अच्छा काम करीं अच्छी में और जॉब में लड़कं जेगें नहीं कि लड़कें से पाके रखा जा रहा है इंडिया में ऐसा नहीं है नेपाल को भी हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं नेपाल इक खूब सुरत देशा भी खूब रूटिक ले जाना जाता है हमाले की वज़ेते गरीनरी की वज़ेते और वहां की जो परशुपक्षी है उनके बारे में जित हिंदू कंट्री एक रौती हिंदू कंट्री है वहां पर बिल्कुल भी सब अलाउड नहीं होगा हां वहां की एज होती है जैसे की इंडिया में 18 है 21 है 18 प्लस होने के बाद होते हैं उसके बाद कुछ भी करें लेकिन नेपाल का अपना अलग कल्चर होगा अलग रूल्स हो इस अलग बात है और जो इसमें बता गया इसका थम्रेश देखे जो हमने इस वीडियो को देखा उससे हमें पता चल गया कि आखिरकार यह वीडियो कि सबस्क्राइब करें हैं और अपको लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना बूले साट यह इसे थम्लेश करके आपना क्लिक करके वीडियो देखते हैं और फिर अंदर कुछ और ही मिलता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे कि आप और जी जादा नौलिज में ने और आपको इससे रिलेटर और कोई वीडियो है तो कुछ कमेंट शेशने में और क्यों पूर्ट इनटेक्स बनाऊंगा तो झाल झाल झाल